और यहा को बखो नदोस्तों दोस्तों आजकी वीडियो में हम लोग डिस्कूस किरणे वाले हैं बीक्ति थे तर्डीयर जो जी वीडियोर का सिलेवले थे यांग हैं कि कौन सा इसका क्या क्या पूरा से लेवस है वह हम लोग आज इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो चलिए वीडियो को करते हैं फटा फट शुरुआत तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं बियसी की जितनी भी सब्जेक्ट होती हैं हर एक सब्जेक्ट मे इसकेंड पेपर होगी सब्सक्राइबली सब्सक्रादाइब फर्सकाइबन है आप और जैसे आप लोगों के पढ़ा हुआने उसी फटाइए प्रोटो जो परिया नाम के लिव आपको होगा alcoholic ये वीडियो में ऊ उसी प्रकार आपको यहां पर पढ़ना है तो यहां पर जो आपको प्रोटोज हुआ का है और जो वुचेरिया है निमिटोडा का है ठीक अब हम लोग आ जाते हैं यूनिट सेकंड में हम लोगों को पढ़ना है बेक्टर सैंट पेस्ट इसके अंतरगत हम लोग गंधी बग यह जीतने भी जिव की गिव की जो की होती है वो का बढ़ना है लोगों को बने हम पर कर रहें इंतरों नियंद्रण पाएं यह सब मोग इस यूनिट में पढ़ेंगे ठीक बत्रोड़ कान लोग मतत्स से पालन करेंगे पाउल्टros घाल से लिए उसनी प्रकार हम लोगों से पढ़ेंगे तो ठीक इसी प्रकार वाइल्ड ओंसके परقي की जतनी चारूज हों देख लिए क्या का पढ़ना है अब बाद ही आती है सेकंड पेपर की तो सेकंड पेपर में हम लोगों को पढ़ना है दोस्तों पहले जान लेते हैं सेकंड पेपर का नाम क्या है सेकंड पेपर का नाम है बायो टेकनोलोजी इमुनोलोजी बायो लॉजिकल टूल सैंड टेकनिक्स और बाय प्रदोधुकी इसके अंतरगत जेनेटिक इंजीनियर यानिकी अनुवांस की अभियंतरकी कैसे होती है यह हम लोग पढ़ेंगे इसके अंतरगत बाया टोकनोलोजी फोड प्रसोसिंग यानि कि खाद संसाधन की जो जय प्रदोधुकी है उसको हम लोग पढ़ेंगे सेकंड युनिट आते हैं इमुनोलोजी यानि कि प्रतिरच्छा बिग्यान जो होती है इसको हम लोग इमुनोलोज कहते हैं इसको कैसे पढ़ेंगे इसके अंतरगत टाइपस ऑफ इम्म्नो इम्मिनूटी यानिकी इम्मिनूट सिस्टम कितने प्रकार का होता है यह सब हम लोग गालोरी विटेल माइकरो टॉम हो गया स्पेक््क्रोफोटो मीटर हो गया मैख्रोइस कोपी हो गया क्रोमेटोग्राफ्य वह च्छुआ इन्लेक्रों 村瀏ंवीन कि इसको हम लोगberg की इंट्रोडक्षन इसके बारे में पढ़ेंगे तो यह सेकंड पेपर की की चार पाप है जैसे प्रस्तोर सगेर्ट में हम लोगों ने देखा तो फस्ट एमठो पढ़ना है इकोलोजी के अंतरगत भाइक लोजी तो हम लोग हाई स्कूल में पर पढ़े होता हैं इंटरमीडियट की लेबल तक यह में काफी लेवल फोरा जाती है आपकी pollution and toxicology, pollution यानि की types of pollution, production कितने प्रकार के होते हैं, क्या क्या इनके source हैं, कितने type के होते हैं, क्या concept रखता हैं, तो यह हम लोग पढ़ेंगे unit 4 में, तो इस प्रकार हम लोगों ने बिस्कस कर लिए है, अगर आप लोगों को PDF चाहिए, तो वीडियो के description में PDF की link मिल जाएगी, वहां से आप लोग PDF आसानी से download कर सकते हैं, तो आसा करते हैं, दोस्तों, वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा, पसंद आया है, तो वीडियो को like करें, चैनल पर नहीं है, तो subscribe जरूर करें, दोस्तों इसी चैनल पर हम लोग जो BSC की methodology है, वो discuss करने वाले हैं, जितने भी topic हैं, उनका सलेबस, वो हम लोग को समझेंगे, और उनकी अच्छी ची नोट से बनाएंगे, तो आने वाली वीडियो अगर आप लोग चाहते हैं, कि नेक्स्ट वीडियो मिले, तो प्लीज जो subscribe के बगल में, प्रेस बेल आइकन का जो चिन है, या आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचें, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के तब तक के लिए धन्यवाद,